हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आपने देखा कि हमारा मार्केट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में कितना शानदार तरीके से भागा है। मंडे के दिन काफ़ी खतरनाक तरीके से मार्केट की पिटाई हुई थी, लेकिन कल इसी मार्केट को, ठीक है, उससे कई गुना ज़्यादा दोस्तों क्या किया, बढ़ा दिया गया। ठीक है, तो मार्केट में जो ऊपर नीचे का भी सेगमेंट चल रहा है ना, वो बड़ा बड़ा चल रहा है। आप देख सकते हैं इतना बड़ा बड़ा, पहले इतना बड़ा बड़ा चलता था जिसमें दोस्तों ट्रेडर्स इन्वेस्टर घबरा जाते थे। अब तो इतना बड़ा बड़ा कि जिस दिन गिरता है उस दिन पोर्टफोलियो ध्वस्त हो जाता है, जिस दिन बढ़ता है उस दिन पोर्टफोलियो दो परसेंट ज़्यादा बढ़ जाता है। तो देखने को मिलता है कि काफ़ी अच्छा मार्केट में भी मूवमेंट हो रहा है एक प्रकार से देखिए। और मार्केट में अगर हम देखें तो नेगेटिव पॉइंट जो है वो पूरी तरीके से कम हो चुके हैं, अब पॉजिटिव पॉइंट काफ़ी ज़्यादा ऊपर आ चुके हैं। और अब तरह तरह के रीज़न आ रहे हैं सामने, जिसके कारण दोस्तों हम निफ्टी का फ्यूचर का ग्रोथ देख सकते हैं या फ्यूचर का अनुमान लगा सकते हैं कि आने वाले एक साल दो साल में हमारा जो निफ्टी है, ठीक है, वो कहाँ तक जा सकता है। और ऐसे ही कुछ दोस्तों यहाँ पर अपडेट भी आते हुए देखने को मिल रहा है। ठीक है, वो अपडेट किस कारण से आ रहा है वो भी हम देखते हैं। और उसके बाद हमारी कुछ मल्टीपल्स कंपनीज हैं जो हम दोस्तों इसी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं हम एक एक करके सभी पॉइंट्स को। सबसे पहले देख सकते हैं हम लाइव मिंट की साइट के ऊपर आए हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये हमारा बनाया हुआ टारगेट नहीं है। ठीक है, ये रिपोर्ट के माध्यम से दोस्तों लाइव मिंट की साइट पे हम आए हैं, जो न्यूज़ है वो हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। निफ्टी फिफ्टी लाइकली मतलब दोस्तों अनुमान लगाया जा रहा है, hit a new all time high उन्नीस हज़ार पाँच सौ by December and. December and मतलब दिसंबर आने में या इस साल अंत होने में ज़्यादा समय नहीं बचा है। ठीक है, आप खुद ही देख सकते हैं कि अभी ये सितंबर चालू हो चुका है, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, मतलब पूरे पूरे चार महीने बचे हुए हैं। तो यहाँ पर एक अनुमान के अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि निफ्टी उन्नीस हज़ार पाँच सौ आ सकता है। अब ये कौन बता रहा है, कब बता रहा है, ये बता रहा है उन्नीस अगस्त को, उनतीस अगस्त को बताया गया है। और ये बताया गया है दोस्तों जो है बैंक ऑफ अमेरिका के द्वारा, ये बैंक ऑफ अमेरिका के द्वारा बताया गया है। बैंक ऑफ अमेरिका के द्वारा ये इसलिए बताया गया है, जैसे कि आपने देखा होगा कि अक्टूबर से गिरावट चालू हुई थी। ठीक है, अक्टूबर मंथ से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट सामने आ गए थे। यूक्रेन रशिया का युद्ध चालू हो गया था, इन्फ्लेशन बढ़ने लगा था। ठीक है, उसके बाद हर गवर्नमेंट एक्शन में आ गई थी। ठीक है, आ, इधर आरबीआई की बात करें, उधर फेड की बात करें या यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करें, सभी जगह रेट हाइक चालू हो गए थे। तो अक्टूबर, नवंबर, ठीक है, दिसंबर और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो फिर जनवरी, मतलब अगर आप देखें तो लगभग पूरा एक साल हो जाएगा दो, दो महीने बाद। ठीक है, तो इतनी बड़ी गिरावट इसलिए आ रही थी क्योंकि प्रेशर भरी न्यूज़ मार्केट में काफ़ी ज़्यादा थी और लॉकडाउन, पेंडेमिक, इसमें सबसे ज़्यादा फॉरेन इन्वेस्टर ने पैसा डाला था और अक्टूबर से गिरावट हुई, ठीक है, अक्टूबर से गिरावट हुई, वहाँ से लेके दोस्तों लगभग आज से दो महीने पहले तक लगभग ढाई करोड़ रुपए उन्होंने मार्केट से निकाला। कितना? ढाई करोड़ रुपए, सॉरी ढाई लाख करोड़ रुपए, ढाई लाख करोड़ रुपए दोस्तों उन्होंने मार्केट से निकाला। किसने? फॉरेन इन्वेस्टर ने, ठीक है, फॉरेन इन्वेस्टर ने। तो इतना सारा पैसा निकला, मतलब हमारा मार्केट पूरी तरीके से खोखला हो गया, ठीक है, क्योंकि उनका पैसा बहुत अहमियत रखता है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों एक बार में वो इतना पैसा डालते हैं तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात रहती है। तो बैंक ऑफ अमेरिका का बोलना ये है कि जैसे उन्होंने अगस्त मंथ की बाइंग की है, पूरे अगस्त मंथ में जो उन्होंने बाइंग की है वो बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। तो अगर ढाई लाख करोड़ नहीं दोस्तों, ढाई लाख करोड़ नहीं, डेढ़ लाख करोड़ रुपए भी दोस्तों अगर वो डबल से मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो हमारा मार्केट डेफिनेटली 19,500 तक आ सकता है, क्योंकि अगस्त में उन्होंने बाइंग की है, सितंबर में भी कर सकते हैं, ठीक है, नवंबर में भी कर सकते हैं, दिसंबर में भी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, और बीच में दोस्तों अक्टूबर आ जाएगा उसमें भी कर देंगे। तो ऐसे चार पाँच महीने अगर वो कंटिन्यूसली दोस्तों चालीस पचास चालीस पचास हज़ार करोड़ की अगर बाइंग कर देंगे तो हो गया कुल मिला के दोस्तों कितना, दो लाख करोड़ रुपए तक का इन्वेस्टमेंट उनका मार्केट में। तो डेफिनेटली दोस्तों मार्केट यहाँ तक तो आ ही सकता है, ये ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है और हम उस चीज़ को देखने भी वाले हैं। चलिए देखते हैं। अब सबसे पहले देखिए अगस्त मंथ उनका सबसे फर्स्ट मंथ था खरीदारी का अक्टूबर के बाद से। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाईस हज़ार करोड़ की उन्होंने पूरे इस मंथ क्या की, बाइंग की है, ठीक है, सबसे बढ़िया बात देखने को मिल रही है। और लगभग इकतालीस सौ करोड़ की बाइंग लास्ट ट्रेडिंग सेशन में की है, ये बहुत बड़ा अमाउंट है दोस्तों। तो कुल मिला के बाईस हज़ार करोड़ रुपए उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर दिए पूरे अगस्त मंथ में, ठीक है। और वहीं पर देखिए तो आप देख सकते हैं दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, एक भी महीना ऐसा नहीं था दोस्तों इस बीच में जब उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग नहीं की हो। जुलाई मंथ ऐसा था जब उन्होंने बहुत कम प्रॉफिट बुकिंग, बाकी अट्ठावन करोड़, चौवन करोड़, चालीस करोड़, तिरपन, तिरतालीस करोड़, पैंतालीस, इकतालीस, मतलब ऑन एन एवरेज अगर देखें तो पैंतालीस करोड़ के ऊपर की बाइंग हमें देखने को मिल रही थी हर मंथ में। तो ये काफ़ी ज़्यादा पैसा उनके द्वारा मार्केट से निकल रहा था। लेकिन दोस्तों जब आज ये बाइंग हुई है बाईस हज़ार करोड़ की, तो एक पॉजिटिव सिग्नल हमें मिलने लगा है कि हाँ हो सकता है सितंबर मंथ में ये 30 से 35 करोड़ की बाइंग कर लें, ठीक है। सितंबर के बाद अक्टूबर, अक्टूबर 40 से 50 के बीच में जा सकता है। मतलब एवरेज अगर हम मानते हैं 40 करोड़ के हिसाब से भी मार्केट में उन्होंने 4-5 महीना अगर पैसा डाल दिया, अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट एक बार फिर से मार्केट में उनका हो जाता है, तो डेफिनेटली हमारा मार्केट जो टारगेट हमें दिख रहा है 19,500 का, वहाँ तक जा सकता है, ठीक है। ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है मार्केट के रिलेटेड। अब इसी बीच में हमने दोस्तों 3 से 4 स्टॉक कवर किए हैं जो हम आप लोगों को एक एक करके फटाफट से दिखा देते हैं।
दोस्तों आप देख सकते हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये शेयर करीबन पाँच परसेंट भागा है। शेयर का प्राइस है बारह सौ पचास रुपये के आसपास का, ठीक है। इसने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हाई लगाया था बारह सौ तिरासी रुपये के आसपास का और इसका बावन बिग का हाई देखेंगे तो सत्रह सौ चौंतीस रुपये के आसपास का है। ओवरऑल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ इस स्टॉक की, तो ये स्टॉक दोस्तों मार्केट में दो हज़ार सत्रह से आया हुआ है और जब से अभी तक एक अच्छा खासा इसने रिटर्न अपने शेयर होल्डर को दिया है, ठीक है। तो आप भी इस कंपनी को क्या कर सकते हैं, अपनी फोकस लिस्ट में, अपनी वॉच लिस्ट में जरूर जगह दे सकते हैं, ठीक है। इसके हिसाब से आप आने वाले जितने भी मोमेंटम रहेंगे उसको आराम से कैप्चर कर सकोगे। लेकिन दोस्तों पूरा नॉलेज आप लोगों को होना चाहिए फंडामेंटल का, टेक्निकल का। इस कंपनी की बढ़िया देखने को हमें मिलती है क्योंकि इस कंपनी का नाम हमें सी डी एस एल देखने को मिलता है। सी डी एस एल ये एक डिपॉजिटरी कंपनी है, ठीक है, और ये आगे और अच्छा खासा ग्रोथ कर सकती है, तो हमें जरूर इसके ऊपर फोकस बनाए रखना है। चलिए सेकंड कंपनी को देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड कंपनी का प्राइस है दोस्तों लगभग बत्तीस सौ रुपये के आसपास का। डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ ये स्टॉक क्लोज हुआ है, ठीक है। इसका लास्ट ट्रेडिंग सेशन का हाई था दोस्तों बत्तीस सौ तिरसठ रुपये दस पैसे और इसका बावन बिग का हाई अगर आप देखेंगे तो बत्तीस सौ तिरसठ रुपये दस पैसे का ही हमें देखने को मिल रहा है। लास्ट छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो छः महीने में चौरानवे परसेंट का रिटर्न इस स्टॉक ने दे दिया अपने शेयर होल्डर को। ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो ये कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है और आप देख सकते हैं बावन हज़ार परसेंट तक का हमें रिटर्न देखने को मिल रहा है इस कंपनी के द्वारा। इस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन भी अच्छी है, ठीक है, लेकिन अभी दोस्तों नेगेटिव पॉइंट इस कंपनी के ऊपर, इस ग्रुप के ऊपर काफ़ी ज़्यादा मंडरा रहे हैं, ठीक है। अब मैंने ग्रुप का नाम लिया तो आप लोगों को पता चल गया होगा हम किस ग्रुप की बात करें। हम अदानी ग्रुप की बात करें और अदानी इंटर डेट से भरी कंपनी, डेट से भरा ग्रुप है, ठीक है। कभी भी बहुत बड़ा डिफॉल्टर सामने आ सकता है, लेकिन दोस्तों जब तक चल रहा है, जब तक हम फायदा उठा सकते हैं। इस प्रकार से काफ़ी जन बोल रहे हैं, काफ़ी जन एनालिसिस करके इस प्रकार से बोल रहे हैं, काफ़ी एक्सपर्ट भी इसी प्रकार से हमें बता रहे हैं। लेकिन दोस्तों हमें सोच समझ के क्या करना चाहिए, हमारा जो फोकस है वो रखना चाहिए, ठीक है। तो अदानी इंटर ऐसी कंपनी नहीं है, अगर मान लीजिए अदानी ग्रुप का कोई बिजनेस फेल भी होता है तो ये बिजनेस उसको काफ़ी ऊपर लेके जा सकता है एक बार फिर से, तो जरूर हमें इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कंपनी देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट कंपनी का शेयर का प्राइस है सात हज़ार तीन सौ रुपये, ठीक है। आप देख सकते हैं सात हज़ार तीन सौ रुपये का शेयर का प्राइस हमें देखने को मिल रहा है। पाँच परसेंट की धमाकेदार तेजी और सात हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये का इसने हाई लगाया था लास्ट ट्रेडिंग सेशन में और इसका बावन बिग का हाई है आठ हज़ार पचास रुपये। बिल्कुल भी हम इसके हल्के में नहीं ले सकते हैं। लास्ट एक साल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो गिरावट दिख रही है, क्योंकि ये जो आठ हज़ार पचास रुपये का जो हाई है ना वो दोस्तों काफ़ी पुराना है। पाँच साल की मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हैं तीन सौ परसेंट का रिटर्न और यहाँ पर तो आपको मजा आ जाएगी। आप देख सकते हैं करीबन एक लाख सत्ताईस हज़ार परसेंट का रिटर्न। ये कंपनी भी दोस्तों काफ़ी पुरानी है, काफ़ी बड़ी ग्रुप से बिलोंग करती है, ठीक है, और आने वाले समय में और भी अच्छा खासा दोस्तों हमें परफॉर्मेंस दिखा सकती है मार्केट में। तो ये कंपनी का नाम है बजाज फाइनेंस, ठीक है, जो कि एक नॉन एन बी एफ सी है। इसको बहुत जल्दी दोस्तों बैंकिंग सेक्टर का लाइसेंस मिल सकता है। ये जो भी कैटेगरी है या जो भी पॉलिसी है आरबीआई की वो अगर फुलफिल फटाफट से कर देता है तो, ठीक है, तो हमें बिल्कुल भी बजाज फाइनेंस को इग्नोर नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए अब जो हमारा लास्ट कंपनी है उसको देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट कंपनी का शेयर का प्राइस है चौदह सौ नब्बे रुपये के आसपास का, दो परसेंट की तेजी के साथ ये क्लोज हुआ था करीबन चौदह सौ छियानवे रुपये के आसपास। और इस स्टॉक का बावन बिक का हाई देखेंगे तो उन्नीस सौ तिरपन रुपये के आसपास का है। इसका ओवरऑल का अगर परफॉर्मेंस देखें तो ये कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है, आप देख सकते हैं, और लगभग बारह साढ़े बारह हज़ार परसेंट का रिटर्न इसने दिया है। ये एक दिग्गज कंपनी है, ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो में कंपनी मिलती है, ठीक है, और इस कंपनी का नाम मार्केट में काफ़ी तगड़ा चलता है। लेकिन अभी ये ग्रुप ही पूरा क्या कर रहा है दोस्तों, प्रेशर में ट्रेड कर रहा है। क्यों? क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि आईटी इंडस्ट्री, आईटी इंडस्ट्री जो एट्रिक्शन रेट बढ़ा है उसके कारण कितना ज़्यादा पैसा खर्च कर रहा है अपने एम्प्लॉय के पीछे उस एट्रिक्शन रेट को कम करने के लिए, ठीक है, जिसके कारण इनका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में आते हुए देखने को मिल रहा है, जिसके कारण इनके आने वाले Q2 के नंबर, Q3 के नंबर एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं आ सकते हैं, जिसके कारण इनके ऊपर ये प्रेशर देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों ये प्रेशर तो देखने को मिल रहा है, ठीक है, सही बात है, लेकिन अगर हम बात करें कि अगर डीप मिल रहा है, डीप मिल रहा है तो डीप को फोकस में रख के चलिए, ठीक है, कि हाँ हम ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं इस कंपनी को। ये नहीं है कि आप ये अब जैसे कि मार्केट, मार्केट आपने देखा अठारह हज़ार का लेवल चार बार नहीं ब्रेक आया कर पाया, ठीक है, तो क्या मार्केट अठारह हज़ार रुपये के लेवल के ऊपर कभी जाएगा ही नहीं क्या ज़िंदगी भर? क्या ये परमानेंट का दोस्तों रिजेक्शन लेवल बन गया है क्या? ठीक है, तो ऐसा नहीं है। अठारह हज़ार रुपये का लेवल ब्रेक होगा, बीस हज़ार का भी लेवल दिखेगा, पच्चीस का भी दिखेगा, लेकिन समय लगेगा। तो ऐसे ही इन कंपनियों के साथ भी है, गिरावट हो रही है तो ये नहीं है कि परमानेंट इनके साथ गिरावट ही होगी, समय लगेगा, ये ऊपर जाएंगे, लेकिन टाइम फ्रेम दोस्तों पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल भी हो सकते हैं, ऊपर जाएंगे क्योंकि कंपनियों में काफ़ी ज़्यादा दम है। तो जिसके लिए हम बोलते हैं कि अगर इस प्रकार से एनालिसिस करोगे, इस प्रकार से दोस्तों अगर आपका नॉलेज बढ़ाओगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो ये चार आप लोगों के लिए कंपनी हम आपको अपडेट किए वॉच लिस्ट फोकस लिस्ट में रखने लिए, ठीक है। रिकमेंड किसी में नहीं किया है कि इसको बाय कर लीजिए, इस लेवल पे, इस लेवल पे टारगेट मिल जाएगा, खाली हमने फोकस में रखने का बोला है। फोकस में रखोगे तो आगे का जो भी आपको रहेगा दोस्तों अपडेट वो हम आगे आपको बता देंगे, ठीक है। तो ज़रूर इन कंपनियों को फोकस में रख के चलिएगा, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे से बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।